नहीं होगी। देखिए ये सब हो सकता है। जब पार्लियामेंट में जब ये हुकूमत इनकी आ जाएगी, ये सब कर सकते हैं। They have a right. आप इनको ये नहीं कह सकते कि ये नहीं कर सकते, ये नहीं हो सकता, ये तो हमने सीखा नहीं है कि नहीं हो सकता। ये सब कर सकते हैं। ये immigration भी क्लोज कर सकते हैं। ये फाइल लॉक का जो सिस्टम इन्होंने लगाया हुआ है, मैनिफेस्टो द इंटरेस्ट, ये जो अंधेरी नगरी लगी हुई है, जो भी आ रहा है, जो कोई कोई जर्मनी से उठ के आ रहा है, सोशल बन रहा है, निफ बन रहा है, ये इस तरह का चक्कर नहीं होता किसी भी मुल्क में, और वो भी यूरोपीय यूनियन में।
निफ बन रहा है, सोशल बन रहा है,
ये वाहिद ऐसा कंट्री है जो जो इतना इसे बिल्कुल ही नफरत है, वो पसंद नहीं करता, वो बोलता है क्यों खोल के रखी हुई है उसे। ये लोग लोग यहाँ यूट्यूबर ये भी कह रहे हैं कि इनको यहाँ टैक्स से चलता है कंट्री, नहीं, यूरोप यूनियन का उनको सपोर्ट मिलेगा तो वो चल सकते हैं। अगर वहाँ से अगर जर्मनी, अगर यूरोपीय यूनियन का, अगर आपको पता है सबसे बड़ा हेड है, अगर वो अगर यूरोपीय यूनियन इनको सपोर्ट कर रहा है तो वो चल सकते हैं।
सपोर्ट करेगी।
और इसका आपने स्लोगन खुद देखा है, अब प्रेसेजा उम्मा लिम्पेजा, वो बोलता है मुझे एक मरतबा सबको साफ़ करना है, एक मरतबा।
हो हो
वो पचास साल की वो उसने लास्ट टाइम सैटरडे को भी उसका एक हुई है प्रेस कॉन्फ्रेंस भी, उसमें भी इसने ही कहा मुझे पचास साल का जो गंद है, जो गंदगी है, सब साफ़ करनी है, जो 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 यहाँ फैला हुआ है, जो इन लोगों ने पा, पासपोर्ट लिए हैं, जिनके यहाँ क्रिमिनल रिकॉर्ड्स हैं, वो सबको रगड़े में आएगा। तो immigration काफ़ी सख्त होगी अभी, अभी ऐसा नहीं है कि सख्त नहीं होगी, अभी ये बहुत सख्त होने वाली है।
अच्छा देखिए देखिए मैं ये सवाल आप अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि मैं portugal की immigration के हवाले से हर चीज़ से आपको आगाह करता रहता हूँ, शेंजन वीज़े के हवाले से आपको आगाह करता रहता हूँ और जितना मुझसे हो सके नए IMMIGRANTS की हेल्प के लिए मैं लगा रहता हूँ। और आज मैं एक अलग सिटी आया हुआ था, तो मेरी मुलाकात हुई रिजवान भाई से, तो इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा, इनको एक साल यहाँ portugal में हो गया है। आप लोगों को इनके कमेंट्स सुनाऊंगा। आपको पता है मैं हर आ, जो यहाँ पे नया आया हुआ होता है या जो पुराना होता है उसका इंटरव्यू लेता हूँ, ताकि नए आने वालों को उससे एक्सपीरियंस हो सके, उनका दिमाग बन सके, क्या मुश्किल परेशानी या क्या आसानियाँ उनको यहाँ portugal में होने वाली हैं। तो आए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रिजवान भाई, कैसे हैं?
वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र, आप बताएं खैरियत से हैं, तबीयत ठीक ठाक?
रिजवान भाई, आ, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया इंटरव्यू देने का, अपने एक्सपीरियंस शेयर करने का। दूसरा, आपने बोला था मुझे हाइट रखना, तो this is the best way to keep you height. मुझे बताएं, portugal में आपको साल हो गया, कैसा गुजरा साल आपका?
यार एक्चुअली मैं आपको अगर पर्सनली बताऊं तो साल तो बहुत टफ है यहाँ पर। इस तरह नहीं है जिस तरह यूट्यूबर लोग बताते हैं कि चलो चलो portugal चलो, और बिल्कुल आपको कहेंगे कि ऐसे जन्नत दिखा देंगे कि हेल्थ केयर सिस्टम फ्री है, आपके साथ बिल्कुल अच्छे रवैये से अखलाकन आपसे बात की जाएगी, हर चीज़ आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
सही है,
ये आप ज़रा इस चीज़ को ज़हन रखना है।
ठीक है,
आपने जब आपने एक चीज़ को ज़हन रखना है कि आपने दो साल यहाँ स्ट्रगलिंग से गुजारने हैं, आपने दो साल मिनिमम बता रहा हूँ मैं आपको।
दो साल,
अभी जो immigration के हालात हैं आपको पता है किस तरह हालात चल रहे हैं, ईमेल्स किस तरह लेट हैं, आयमा न्यू immigration आई है, आगे इनके एंटोनियो कोस्टा इनकी हुकूमत भी उतर चुकी है।
ठीक है,
अब ये अपना दस मार्च को न्यू इलेक्शन हो रहे हैं, अब इन इलेक्शन के लिए इनके पास एक ही कैंडिडेट है, एंद्रे वेंतुरा, वो एक एंटी एंटी गवर्नमेंट है।
ठीक है। इसके ऊपर सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, इसके ऊपर मैं आपको ज़रा आगे लेके चलूँगा क्योंकि आप रिसर्चर भी हैं और बहुत ज़्यादा आपने इस बारे में रिसर्च भी की है इन चीज़ों को लेके, ठीक है, और पढ़ते पढ़ाते भी आप बहुत ज़्यादा हैं, तो मुझे लगता है इन सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए क्योंकि आपने पूरी पार्लियामेंट इनकी खंगाली हुई है।
जी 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 जी
मुझे ये बताएं, ये साल आपका गुजरा कैसे?
आपको डॉक्यूमेंटेशन में आपने फ़ाइल भी लॉक खुद की है 89 में और क्या आपको मुश्किल पेश आई गारंटर में जो निफ बनवाया, सोशल बनवाया, कैसे किया सारा काम?
देखिए, सबसे पहले तो ये तो एक गलत बात है कि हम, मैं ये बिल्कुल एक जेनुइनली बात करूँगा जो कि मुझ पर आप बीती है, मैंने खुद नहीं किया है और मैंने काफ़ी लोगों को देखा भी है। देखें, अपन निफ में अपना गारंटर की ज़रूरत होती है, जो कि कोई भी गारंटर नहीं बनता आपका, जो कि आपको कोई सॉलिसिटर या कोई लॉयर के ज़रिए कोई आपको हायर करना पड़ता है, जिसको 40-50 यूरो आपको देने पड़ते हैं।
ओके।
और जहाँ तक कुछ यूट्यूबर कहते हैं कि यह 10 यूरो में फ़ाइल लॉक हो जाती है, 10 यूरो में आपको जुनता बन जाता है। अब हर इलाके का डिफरेंट है। हमने जुनता जो बनाया है वो 18 यूरो का बनाया है, किसी इलाके में 12 यूरो का है, किसी इलाके में 20 यूरो का है, अर्जेंट में अलग फीसेज हैं। तो काफ़ी हर इलाका, अपना हर सिटी दूसरे सिटी से मुख्तलिफ है।
ठीक है।
पहली बात तो ये क्लियर हो गई कि कोई चीज़ फ्री नहीं है। आपने अगर ख़ुद ने भी डॉक्यूमेंट्स करने तो आपने उसकी कीमत अदा करनी है। कीमत से मुराद आपको अगर निफ के लिए गारंटर चाहिए तो आपने सॉलिसिटर को पेड करना है गारंटर के लिए ना आपकी एक्टिविटी।
लेकिन आपने तो फ्री में बनवाया सारा।
नहीं, मैंने फ्री नहीं बनवाया, मैंने गारंटर के लिए, अब निफ में गारंटर लगता है आपका। अगर निफ अगर ऐसे जनरेट भी हो गया तो वो किसी काम का नहीं है। आपके पास गारंटर नहीं है निफ में तो आपका वो वो आगे ना एक्टिविटी खुलेगी ना कोई चीज़ होगा, क्योंकि आपका तो पाकिस्तान का एड्रेस डला हुआ है उसमें निफ में, एक अंडरस्टूड सी बात है। फिर आपने जब फाइल वाइल लॉक कर ली, यानी मैनिफेस्टो द इंटरेस्ट अप्लाई कर दिया, सब चीज़ कर दी, फिर इसके बाद आप चेंज करा सकते हैं, अपना गारंटर रिमूव करा सकते हैं, वो कि उसकी कोई लिमिट नहीं है। आपने जैसे ही अपने मैनिफेस्टो द इंटरेस्ट अप्लाई किया, क्यू आर कोड के साथ आप जा सकते हैं और आपका फ़ौरन वो चेंज कर सकते हैं।
हेल्थ हेल्थ आपने वो बनवा लिया?
जी बिल्कुल, हेल्थ केयर सिस्टम यहाँ पर बिल्कुल ही लोग कहते हैं बिल्कुल ही फ्री है, बहुत ज़बरदस्त है, ऐसा नहीं है। अगर आप इमरजेंसी में जाते हैं, अगर आपके साथ सीरियस प्रॉब्लम है, कोई इमरजेंसी है आपको, तो आप एम्बुलेंस बुलाकर इमरजेंसी में जा सकते हैं, या आपका 40 डिग्री से अबव टेम्परेचर है तो आप अपने बच्चे को या किसी को पीडियाट्रिक हॉस्पिटल या कहीं ले जा सकते हैं। मगर ऐसा नहीं है कि आपके घर में तबीयत ख़राब हुई, आपकी वाइफ की तबीयत ख़राब हुई, आप हॉस्पिटल जाएँ, वो आपको फ़ौरन हाथ के हाथ चेक कर लेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये खाली यूट्यूबर खाली दिखाने के लिए बताते हैं। बहुत ही एक कड़वी रियलिटी है ये, चाहे पुर्तगीज़ भी क्यों ना हो, हम और पुर्तगीज़ इक्वली वो वहाँ वो हाथ पे बैंड बांधते हैं और उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि कौन इमरजेंसी का है कौन। और नॉर्मल अगर हम बीमार हों या ज़्यादा तबीयत ख़राब भी हो तो वो वो काउंट करते हैं नॉर्मल में ही, वो हमें आठ आठ घंटे आठ आठ घंटे वेट करवाते हैं। ऐसा नहीं है यार, हेल्थ केयर सिस्टम बहुत अच्छा है जैसा हम कहते हैं। और एस एन एस नंबर का जहाँ तक सवाल है, आपने एक सवाल किया एस एन एस नंबर का, वो है प्रोविजोरियो, एक टेम्प्रेरी नंबर इशू करते हैं ये लोग, जिसकी फाइल लॉक होती है, लोगों को शायद नहीं पता ये, वो वो करते हैं प्रोविजोरियो नंबर इशू करते हैं ये लोग, टेम्परेरी टेम्परेरी नंबर होता है, उसी को परमानेंट करते हैं रेजिडेंट कार्ड के बाद। वो कहते हैं आपके पास रेजिडेंट कार्ड होगा फिर हम आपको परमानेंट करेंगे। ये चीज़ आपकी ज़रा क्लियर हो जाए, लोगों को यहाँ इस चीज़ की भी अवेयरनेस नहीं है।
ठीक है। बच्चे का एडमिशन कैसे कराया आपने?
देखें, बच्चे का एडमिशन अगर वो प्री स्कूल में है तो उसका एडमिशन टफ हो जाता है, क्योंकि यहाँ मैंडेटरी नहीं है। वो कहते हैं मैंडेटरी नहीं है प्री स्कूल में बच्चों का एडमिशन लेना। वो कहते हैं अगर आपका बच्चा सिक्स सिक्स ईयर का है, छः साल या छः साल से ऊपर है, तो फिर उसका वो क्लास वन में आके फॉल करता है और उसको उसका मैंडेटरी है।
तो उसके लिए भी आपने फ़ाइट की, आप कह रहे थे कि मुझसे पहले के लोग जो हैं उनका नहीं हो पाया और मेरे बच्चे का हो गया।
जी बिल्कुल, इनसे इनसे आपको बात करनी पड़ती है, इनके यहाँ आपको हाँ इनको इनको इनके यहाँ आपको धक्के खाने पड़ते हैं, इनसे आपको कम्युनिकेट करना पड़ता है बार बार, इनको आपको शक्ल दिखानी, ऐसे नहीं है कि आप एक मरतबा ऑफिस जाएँ, आपने अपना मैट्रिकुला रजिस्ट्रेशन ऑन करा ली और आप पीछे हट जाएँ, ऐसा नहीं हो सकता।
छीन के लेना पड़ता है। ठीक है,
आपको हर चीज़ के लिए सेक्रीफाइस करनी है, टाइम देना है और पुर्तगीज़ लैंग्वेज आपको मस्ट सीखनी है। पुर्तगीज़ के बगैर अगर आप पुर्तगीज़ आती है, भले कम आती है आपने, आपको बिल्कुल वर्ड्स नहीं आते, आप नहीं समझा सकते, आप इशारे में समझा सकते हैं। आपने इंग्लिश को कोशिश करके या अपना रिड ऑफ करके या अपनी लैंग्वेज को रिड ऑफ करके या ट्रेडिटर को रिड ऑफ करके आपने उसको उसको इनको बताना है, इनके फाइनेंस के ऑफिस, इनके सुगरान सोशल के ऑफिस, इनके सेंट्रो दी सऊद, आपने उनको बताना है कि देखें हम हम पुर्तगाल आए हुए हैं, हम पुर्तगीज़ सीख रहे हैं, तो इनको भले आप एक घंटा भी उनसे बात करेंगे वो आपको जवाब देंगे।
ठीक है। मुझे आ, ये बताएं प्लीज़ कि आप पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, तो सिंध के एरिया में आप रहते हैं, तो सिंध में और आपको पुर्तगाल में क्या डिफरेंस आपको लगा यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के और बिज़नेस के हवाले से, जो आपका एक्सपीरियंस हो?
देखें, जहाँ तक आपकी बात आती है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बिल्कुल डिफरेंट है यहाँ पर। अगर आपके पास पुर्तगीज़ लैंग्वेज है, अगर आप कम्युनिकेट कर सकते हैं तो आपको रेस्टोरेंट वगैरह में ईजिली मिल जाती है, ऐसा नहीं है नहीं मिलती। मगर यहाँ पर सबसे बड़ा बैरियर है लैंग्वेज बैरियर। आपको लैंग्वेज का तो आपने हर किसी के मुँह से सुना है कि आपको लैंग्वेज तो आपने मस्ट सीखनी है ताकि आप कम्युनिकेट कर सकें। अगर आप रेस्टोरेंट में भी लगेंगे या आप किसी को, अगर आप बार टेंडर लग रहे हैं, रेस्टोरेंट में लग रहे हैं, अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन साइट पर लग रहे हैं, तो वो आपको किस तरह कम्युनिकेट करेगा? वहाँ का जो जो कंस्ट्रक्टर है या कोई शेफ़ है, किस तरह कम्युनिकेट करेगा? आपसे इंग्लिश में तो करेगा नहीं, स्पेशली आपके लिए कि आप आएँ हम आपसे इंग्लिश में बात करेंगे, आपको इतनी बड़ी तो हस्ती है नहीं, तो इसलिए आपको लैंग्वेज सबसे बड़ा बैरियर है।
सही बात है, ठीक है, ठीक है। और बिज़नेस के बारे में बताएं।
और बिज़नेस का जहाँ तक जहाँ तक जहाँ तक तकाजा है, यहाँ पर लोगों ने, काफ़ी लोगों ने मोबाइल शॉप्स, अब पाकिस्तानी में भी एक है ना कि ज़्यादातर लोग अब जितने पाकिस्तानी हैं वो आते के साथ ही या तो मोबाइल शॉप्स खोलते हैं, या तो कोई अपना मिनी मार्केट खोलते हैं, या तो कोई पाकिस्तानी जो, जो सामान की जो शॉप होती है वो खोलते हैं गुड्स की। इसके देखें सबसे बड़ा यहाँ जो मसला आ रहा है वो आ रहा है, इनको चाहिए पढ़े लिखे लोग। अब ये जॉब सीकर वीज़ा इन्होंने इन्होंने निकाला है, वो इसलिए निकाला है इनके पास हाईली स्किल्ड वर्कर इन्हें चाहिए। इन्हें ये नहीं चाहिए कि इनको कोई मैकेनिक मिल जाए क्या इनको कोई इनको कोई प्लम्बर मिल जाए। यहाँ पर इन, इनको इनको इन चीज़ों की रिक्वायर्ड नहीं है, इनको हाईली स्किल्ड की रिक्वायर्ड है।
डिंकी जो लोग लगा, सही
जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, जो इंजीनियर्स हैं, जो मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, इनको उनकी रिक्वायर्ड है। अब डॉक्टर्स और लॉयर्स का भी यहाँ क्राइटेरिया थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि लैंग्वेज बैरियर की वजह से, as I told you.
सही।
But engineers की यहाँ पर बहुत डिमांड है, ऐसा नहीं है कि नहीं डिमांड है। मेरी लास्ट टाइम कल रात को बात हुई है एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर से, उसने कहा है बहुत डिमांड है। आप लिंक्डइन पे सर्च कर सकते हैं और आप आप यहाँ पर आराम से अब जॉब सीकर वीज़ा या, या अपना आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं लिंक्डइन पे, और आपको ईजिली वीज़ा गेट कर सकते हैं अगर आप हाईली स्किल्ड वर्कर हैं, अगर आप फॉल करते हैं उसमें तो।
अच्छा देखें, आपका जो व्यूज़ है ना वो कई नए आने वालों के लिए बहुत मोटिवेशनल वीडियो हो सकती है, उनको नुकसान से भी आप बचा सकते हो। क्या कहते हो, आना चाहिए लोगों को या नहीं आना चाहिए, या उठकर आ जाए फैमिलियाँ, क्या मामला हैं, क्या है?
देखिए, मैं तो आपको पर्सनली यही कहूँगा कि अगर किसी ने आना है तो वो इतना माइंड बना क्या है कि उसके पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड यूरोज़ या थर्टी थाउजेंड यूरोज़ मिनिमम होने चाहिए अगर वो फैमिली के साथ आ रहा है, ताकि उसकी एक डेढ़ साल की सर्वाइविंग निकल जाए कम से कम, खाली वो एक्सपेंस की नीयत से आए। ऐसे नहीं आए कि लोग, मैं काफ़ी देख रहा हूँ, काफ़ी लोगों से मिला हूँ मैं यहाँ, जिनके बेचारों के पास छः छः हज़ार यूरो हैं, सात सात हज़ार यूरो हैं, ये यूट्यूबर के कहने के चक्करों में आ जाते हैं कि अब चलो चलो पुर्तगाल चलो, या दूसरे तीसरे लोग बोलते हैं कि यार ये तो बहुत अच्छा है, या आओ ऑटोमेटिक। अब यहाँ ऐसा तो नहीं है कि आपने फाइल लोग फ्री कर ली तो आपको खाना यहाँ फ्री मिलेगा, खाना भी तो आपने है ना। चलो पाँच सौ यूरो आप एजेंट से बचा लोगे, आपको खाना नहीं है। पंद्रह सौ यूरो आपने अब मंथली आपने फैमिली के साथ एस्टिमेट रखना है कि पंद्रह सौ यूरो मिनिमम आपका खर्चा है दो हस्बैंड वाइफ और एक बच्चे का। तो आपने ये जहन रखना है कि आप इस तरह नहीं सोच सकते कि छः सात हज़ार आठ हज़ार यूरो हैं हमारे पास, दस हज़ार यूरो हैं, हम पुर्तगाल चले जाएँ हम सर्वाइव कर लें, ऐसा नहीं है। ये ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ आके पछताने वाली बात आ जाती है फिर। उनके यहाँ काफ़ी स्ट्रगलिंग है। दो साल तो आपने ऐसा गुजारना है जैसे पता नहीं आपने लोहे लोहे के चने चबा।
मुझे ये बताएं, क्योंकि मैं सब लोगों के व्यूज़ बताता हूँ अपने चैनल पे, अभी जो नया प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, जो आने वाला है, ठीक है, उसके हवाले से यहाँ की इमिग्रेशन कहाँ खड़ी होगी आने वाले दिनों में, और क्या लगता है आपको कि क्या मसले मसाइल ये करेंगे, ये बंद कर देंगे या मज़ीद इसमें आसानियाँ कर देंगे, क्या लग रहा है आपको?
देखिए, मैं अगर आपको अपने ज़ाती तौर पे बताऊं तो ये इलीगल IMMIGRANTS के लिए और जो जिनके क्रिमिनल रिकॉर्ड्स हैं, जिनका एस I S system में नाम है, जिन्होंने किसी दूसरी जगह शेंजन में फिंगरप्रिंट्स दिए हुए हैं, उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी। क्योंकि ये एंद्रे वेंतुरा जो है, जो नेक्स्ट अभी कैंडिडेट है दूसरी पार्टी का, उनके अभी एंटोनियो कोस्टा तो आपको पता है ये उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है।
हक में था, सही।
अब जो Andre Ventura is the he is the strong candidate for the election.
सही, ठीक है,
But मैं आपको एक और बात बता दूं, उसका वो रेसिस्ट है, उसका उसका खाली एक ही मकसद है, सो पुर्तगीज़।
रेसिस्ट, सही,
वो कहता है पुर्तगाल सो पुर्तगीज़। उसे इमिग्रेंट से बिल्कुल ही नफरत है, वो पसंद नहीं करता, वो बोलता है क्यों खोल के रखी हुई है। उसे ये लोग लोग यहाँ यूट्यूबर ये भी कह रहे हैं कि इनको यहाँ टैक्स से चलता है कंट्री, नहीं, यूरोप यूनियन का उनको सपोर्ट मिलेगा तो वो चल सकते हैं। अगर वहाँ से अगर जर्मनी, अगर यूरोप यूनियन का, अगर आपको पता है सबसे बड़ा हेड है, अगर वो अगर यूरोप यूनियन इनको सपोर्ट कर रहा है तो वो चल सकते हैं।
सपोर्ट करेगी।
और इसका आपने स्लोगन खुद देखा है, अब प्रेसेजा उम्मा लिम्पेजा, वो बोलता है मुझे एक मरतबा सबको साफ़ करना है, एक मरतबा।
ओहो,
वो पचास साल की वो उसने लास्ट टाइम सैटरडे को भी उसका एक हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस भी, उसमें भी इसने ही कहा मुझे पचास साल का जो गंद है, जो गंदगी है, सब साफ़ करनी है, जो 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 यहाँ फैला हुआ है, जो लोगों ने पा, पासपोर्ट लिए हैं, जिनके यहाँ क्रिमिनल रिकॉर्ड्स हैं, वो सबको रगड़े में आएगा। तो इमिग्रेशन काफ़ी सख्त होगी अभी, अभी ऐसा नहीं है कि सख्त नहीं होगी, अभी ये बहुत सख्त होने वाली है।
देखिए देखिए मैं ये सवाल आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आपका यहाँ की सियासत पे, इवन पाकिस्तान इंडिया की सियासत पे आपको शौक़ है उसकी रिसर्च करना, तो आपने बड़ी इसके ऊपर रिसर्च की है, इसलिए मेरा आपसे ये सवाल बनता है कि क्या आपको ये लगता है कि ये जो नई हुकूमत आएगी मज़ीद सख्तियाँ हो जाएंगी, इमिग्रेशन बंद भी हो सकती है या नहीं? क्यों? क्योंकि अगर आप पाकिस्तान में देख लें तो हमने पाकिस्तानी जो हुकूमत है इस वक्त, उसने सोचा भी नहीं था कि अफगानियों को किस तरीके से इन्होंने वापस किया है, ठीक है, क्योंकि अफगानियों का हमारी इकोनॉमी में बहुत बड़ा एक कंट्रीब्यूट भी रहा है, उसके बावजूद इतने सारे इन्होंने अफगानी बाहर निकाल दिए हैं। और मज़ीद क्या रोशनी डालेंगे इस पर?
देखें, आप जहाँ तक ये बात करते हैं कि immigration बंद हो जाएगी, लोग तज्ज़िया करते हैं कि नहीं होगी, देखें ये सब हो सकता है। जब पार्लियामेंट में जब ये हुकूमत इनकी आ जाएगी, ये सब कर सकते हैं, they have a right. आप इनको ये नहीं कह सकते कि ये नहीं कर सकते, ये नहीं हो सकता, ये तो हमने सीखा नहीं है कि नहीं हो सकता। ये सब कर सकते हैं, ये immigration भी क्लोज कर सकते हैं। ये फाइल लॉक का जो सिस्टम इन्होंने लगाया हुआ है, मैनिफेस्टो दी इंटरेस्ट, ये जो अंधेरी नगरी लगी हुई है, जो भी आ रहा है, जो कोई कोई जर्मनी से उठ के आ रहा है, सोशल बन रहा है, निफ बन रहा है, ये इस तरह का चक्कर नहीं होता किसी भी मुल्क में, और वो भी यूरोप यूनियन में।
निफ बन रहा है, सोशल बन रहा है,
ये वाहिद ऐसा कंट्री है जो जो इतना इतना बिल्कुल ईज़ दिया हुआ था उसने, जो आठ साल से जो एंटोनियो कोस्टा बैठा हुआ था, उनका वो खुद IMMIGRANTS था, उसके आबा अजदाद मेरे ख्याल में अब मोज़म्बिक वगैरह से थे। तो कहने का मकसद है ये जब आने वाला है ये बिल्कुल ही सख्त है, ऐसा नहीं है कि ये बंद नहीं कर सकता, ये बिल्कुल बंद कर सकता है। ये ये अपना ये जो बेबी के ब्याह पे पासपोर्ट ले रहे हैं उस पर भी इम्पेक्ट आ सकता है, ये जो ये जो इलीगली आ रहे हैं फाइल लॉक कर रहे हैं उन पर भी इम्पेक्ट आ सकता है, ये सब पे एक साथ इम्पेक्ट आएगा। ये ये पुर्तगीज़ लैंग्वेज को भी प्रमोट कर सकता है, ये कुछ भी कर सकता है। सबसे पहले इनका जो मेन जो जो मैंने इनका एस्टिमेट जो इनका मैंने देखा है, जो मैंने एंद्रे वेंतुरा की स्पीचेस सुनी है, उसमें मैंने ये सुना है कि ये इनका सबसे बड़ा जो मेन जो टारगेट है वो है हाउसिंग क्राइसिस को ख़त्म करना। हाउसिंग क्राइसिस इनके लिए सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम बना हुआ है राइट now.
चैलेंज है, ठीक है,
आप आप जानते हैं जर्मनी में इतने अपार्टमेंट महंगे नहीं हैं, अगर बर्लिन और म्यूनिक और दूसरे शहरों में जाएं इतने महंगे नहीं हैं जितने कि पुर्तगाल में महंगे हैं अपार्टमेंट।
सही सही। तो मज़ीद आने वाले दिनों में मुश्किलात पेश आ रही हैं, ठीक है ना?
बहुत मुश्किलात पेश आएंगी, ये आप लिख लें। अगर वो एंद्रे वेंतुरा आया, ये आप मेरी बात लिख लें, भले पेन कागज़ उठाकर, ये ये बिल्कुल सिस्टम चेंज हो जाएगा, किसी को सर्वाइविंग का मौका नहीं मिलेगा। ये आप याद रखिएगा। जिन्होंने कार्ड ले लिए, जिनके मैनिफेस्टो दी इंटरेस्ट अप्लाई हुआ हुआ है, उन पर तो चलो अल्लाह का रहम करे, उनको अल्लाह अल्लाह करे कि हमें भी कार्ड मिल जाए, मगर जो नए आने वाले हैं उनके लिए कोई अच्छी बात नहीं है और बिल्कुल ही नेगेटिविटी है।
देख लें, आपकी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है मेरे पास, कोई अगर इसके
जी बिल्कुल, आप आप 10 मार्च को फिर देख लीजिएगा अगर इलेक्शन, और मेन कैंडिडेट यही है अभी फ़िलहाल।
अच्छा
अगर ये जीतता है फिर आप ये भी देख लीजिएगा कि क्या हाल होता है पुर्तगाल का, फिर एक साल बाद मैं आपसे पूछूंगा। आखिरी आखिरी यही अल्फाज हैं, खुदारा अपनी फैमिलियों का थोड़ा लिहाज करें, अपनी अपने पास इतनी साख्त हो फिर आएँ। ऐसे नहीं आए कि आपने छः आठ हज़ार यूरो है किसी यूट्यूबर की वीडियो सुनी, क्या तरीक़ेकार है ये देखा और आ गए चल बसे, नहीं, इस तरह नहीं चलें। आप बिल्कुल एक प्रॉपर वर्क करके आएँ और अपना देख के आएँ कि आपके पास इतना सर्वाइविंग के लिए है, या इस तरह नहीं है कि आप आएँ पहले महीने में बिजनेस स्टार्ट कर लें। समझे आप न्यू बोर्न बेबी हैं यहाँ पर आएँ। एक मिसाल के तौर पर हम पाकिस्तान में जिस तरह न्यू बोर्न बेबी पैदा होता है ना, इस तरह यहाँ पर भी आप समझे पैदा हुए हैं अभी, आपको ना लैंग्वेज आती है, ना रूल्स पता है, ना रेगुलेशन पता है, ना लोग पता है, तो आपको टाइम लगता है साल डेढ़ साल कारोबार स्टार्ट करने में भी, छः महीने साल लगता है आपको कम अज़ कम किसी चीज़ को समझने के लिए।
ठीक है। दूसरा मुझे बताइएगा, ये पुर्तगाल की जो आबादी है जो आप मुझसे अभी जिक्र कर रहे थे कि अगर ये सिंध से उठा लें, उसके बारे में थोड़ी रोशनी डालें।
देखें पुर्तगाल तो आपको सामने की बात है, एक लाख चालीस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर तो हमारा पूरा सिंध है, ये तो ninety two thousand kilometre square I think ये पूरा पुर्तगाल है, इतना बड़ा तो है नहीं, और एक एक करोड़ आबादी है, टेन मिलियन आबादी है इसकी। तो अपना अगर आप इसकी जगह आप कराची की आबादी देख लें, कराची की आबादी तकरीबन ढाई से तीन करोड़ है, तो इस पर तो बिल्कुल ही मतलब ये छोटा सा कंट्री है और सारे IMMIGRANTS यहाँ की तरफ रुझान है सबका, तो ये काफ़ी काफ़ी मुश्किल होने वाला है ये आप ज़हन रखिएगा, क्योंकि यूरोप यूनियन का इनको सपोर्ट है एंद्रे वेंतुरा को, ये काफ़ी टफ होने वाली चीज़ें।
रिजवान भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you so much.
Thank you very much. Okay.